हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे छोटे बच्चों में यूज होने वाले सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, जीरो साल से लेकर दो साल के बीच में कुछ प्रॉब्लम होने से वो रोना शुरू कर देता है, क्योंकि दोस्तों छोटा बच्चा कुछ भी बोल नहीं सकता, उसके लिए वो रोना शुरू कर देता है कुछ भी प्रॉब्लम होने से। तब आप सोचते हैं क्या प्रॉब्लम हुआ, बच्चा क्यों रो रहा है, और आपको चिंता लगा रहता है। और फ्रेंड्स, कई बार ऐसी परिस्थिति हो जाता है कि आप बच्चा को हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते हैं, रात हुआ होता है और डॉक्टर नहीं अवेलेबल नहीं रहता है, तब उस टाइम आप क्या करेंगे, उन सभी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिसिन रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। तो उस स्थिति में हमारे पास बच्चों के लिए जो दिया जाता है इम्पोर्टेंट मेडिसिन होता है, वो हमारे पास रहने से हम दे सकते हैं। और मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी हो तो आप बच्चे को एक बार ठीक कर सकते हैं, उसके बाद आप हॉस्पिटल ले जा सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में वैसे ही छः इम्पोर्टेंट मेडिसिन के बारे में हम जानेंगे, मतलब कि छः इम्पोर्टेंट सिरप के बारे में जो कि बच्चों में दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, इन सिरप को आप घर में ज़रूर से रखना, आपके घर में छोटा बच्चा है तो, ठीक है। वो मेडिसिन क्या है, उसका यूज क्या रहता है, डोज क्या रहता है, इन सभी बातें हम डिटेल से जानेंगे। अभी हम शुरू करते हैं एक के बाद एक। बच्चों में सबसे ज़्यादा जो समस्या होता है वो है पेट दर्द की, ठीक है। बच्चे को पेट दर्द बहुत ज़्यादा होता है, उसकी वजह से बच्चे रोते हैं। अभी हम जानते हैं बच्चा का पेट दर्द हो रहा है, आप कैसे पता कर सकते हैं, ठीक है। बच्चे को जब पेट दर्द होता है तब बच्चा अपने पाँव को पेट के तरफ मोड़ के रोता है। यह रोना लगातार भी हो सकता है और रुक रुक कर भी रो सकता है। अभी हम जानते हैं बच्चों में पेट दर्द क्यों होता है। दूध या खाना नहीं पचने से पेट दर्द होता है और पेट में गैस हो जाने से पेट दर्द होता है, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं पेट दर्द में कौन सा ड्रॉप दिया जाता है। उसमें दिया जाता है दोस्तों कोलीमैक्स ड्रॉप, ठीक है। अभी हम जान लेते हैं कितना दिया जाता है। यदि कोई बच्चा है जीरो मंथ से थ्री मंथ का है तो उसको एक बूंद से चार बूंद तक दिया जा सकता है। बूंद का मतलब होता है दोस्तों ड्रॉप। और कोई बच्चा है चार मंथ से एक वर्ष का, एक ईयर, वन ईयर का है तो उसको आप पाँच बूंद से दस बूंद के अंदर दे सकते हैं। अभी हम जान लेते हैं दूसरा मेडिसिन क्या होता है और किन क्या प्रॉब्लम में दिया जाता है।
और बच्चा एक साल से बड़ा है तो उसको वन एम एल दे सकते हैं।
अभी हम जानेंगे बच्चा को अगर लूज मोशन हो गया, डायरिया हो गया, उस कंडीशन में कौन सा ड्रॉप दिया जाता है और पाउडर दिया जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, उस समय दिया जाता है स्पोरलैक पाउडर, ठीक है। इसका कंपोजिशन है लैक्टिक एसिड बेसिलस।
अभी हम जान लेते हैं इसका डोज क्या होता है, कैसे दिया जाता है। कोई बच्चा है अगर जीरो मंथ से सिक्स मंथ का है तो उसको हाफ हाफ देना होता है। इस पा इस पाउच से आधा देना होता है और आधा रखना होता है, ठीक है। इसको दूध और पानी में आप मिक्स करके दे सकते हैं दिन में दो बार, सुबह एक बार और शाम को एक बार, हाफ हाफ देना होता है, आधा आधा होता मतलब। और अगर कोई बच्चा सिक्स मंथ से बड़ा है उसको आप एक पाउच दिन में दो बार दे सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम आगे बढ़ते हैं। नंबर तीन पे आता है पैरासीटामोल। इसको तो आप जानते ही होंगे, ये बुखार में दिया जाता है। जब भी बच्चे को बुखार हो आप दे सकते हैं और बच्चे का टेम्परेचर नॉर्मल से ज़्यादा होने से आप दे सकते हैं। और बच्चे को खेलते टाइम कुछ चोट लग गया उस टाइम भी आप दे सकते हैं पैरासीटामोल। अभी हम जान लेते हैं पैरासीटामोल का डोज क्या होता है। तो ड्रॉप दिया जाता है। किसी बच्चा का अगर दो के जी वेट है तो आप उसको तीस एम जी दे सकते हैं, ठीक है। मतलब कि एक एक किलो में आप पंद्रह एम जी दे सकते हैं। पाँच किलो है तो सेवेंटी फाइव एम जी आप दे सकते हैं, वैसे आप कैलकुलेट करके देना। उसके बाद चार नंबर पे आता है सेट्रिजिन सिरप और ड्रॉप, ठीक है। हम ड्रॉप के बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स यह बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको तो आप ज़रूर से घर में रखना, आपके घर में कोई बच्चा है तो। इसको दिया जाता है स्नीजिंग में, रनिंग नोज में, कफ में, मतलब कि कोई बच्चा छींक रहा है उसको आप दे सकते हैं। नाक से पानी निकल रहा है उसको भी आप दे सकते हैं और खांसी हो रहा है उसको भी आप दे सकते हैं। आँख से पानी बह रहा है और किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन हो गया तब आप इस सिरप को दे सकते हैं। दोस्तों यह बहुत ही अच्छा काम करता है। मतलब बच्चा को सर्दी हो गया है, एलर्जिक रिएक्शन हो गया, धूल मिट्टी से खेलने के वजह से, तब आप दे सकते हैं सेट्रिजिन ड्रॉप और सिरप। और एक इसका इम्पोर्टेंट यूज होता है फ्रेंड्स, बच्चा को बार बार छूने से, गोद में लेने से बच्चे के गाल में रेड रेड सा हो जाता है, वो एलर्जिक रिएक्शन हो जाता है, उस टाइम भी आप देने से बहुत ही अच्छा काम करता है सेट्रिजिन सिरप और ड्रॉप। अभी हम बात कर लेते हैं इसका डोज क्या रहता है। यदि किसी बच्चे का वेट टेन के जी है तो आप उसको ढाई एम जी दे सकते हैं, two point five M G दे सकते हैं। मतलब कि किसी बच्चा का वेट मतलब एक के जी है तो आप zero point twenty five M G दे सकते हैं। प्रति एक के जी पे आप zero point twenty five M G दे सकते हैं, ठीक है। इस सिरप को दिन में एक बार ही दिया जाता है। उसके बाद हमारा आता है पाँच नंबर डोमपेरिडोन ड्रॉप रहता है और सिरप भी रहता है। इस ड्रॉप को दिया जाता है बच्चे को उल्टी होने पे या कोई बच्चा दूध पिया है वो बाहर निकल जा रहा है मुँह के रास्ते से तब दिया जाता है। अभी हम जान लेते हैं बच्चों को उल्टी क्यों होता है, क्या क्या प्रॉब्लम होने से उल्टी होता है। फ्रेंड्स, बच्चे को जो दूध पिए होते हैं वो नहीं पचने से वो उल्टी हो जाता है, ठीक है, मुंह के रास्ता से बाहर निकल जाता है। और किसी बच्चा ने ज़्यादा दूध पी लिया तो वो भी मुंह के रास्ता से बाहर निकल जाता है, तब डोमपेरिडोन ड्रॉप और सिरप दिया जाता है। अभी हम जान लेते हैं इसका डोज क्या होता है, कितना दिया जाता है। कोई बच्चा है जीरो से लेकर छः महीने का बच्चा है तो उसको आप ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल दे सकते हैं, मतलब कि चार से पाँच बूंद दे सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आप इस सिरप और ड्रॉप को दिन में एक से दो बार दे सकते हैं और उल्टी बंद हो जाने से इसको बंद कर देना, ठीक है। छः नंबर पे हमारा आता है एक सालाइन ड्रॉप, ठीक है, उसका नाम है सालाइन नाजाल ड्रॉप। तो फ्रेंड्स अभी हम जान लेते हैं इस सालाइन नाजाल ड्रॉप का यूज क्या होता है, ठीक है, किस कंडीशन में इसको दिया जाता है। मतलब कि बच्चे का जब नाक बंद हो जाता है, सर्दी जुकाम के वजह से नाक जब बंद हो जाता है तब इसको बच्चे के नाक में दिया जाता है, ठीक है। देने के तुरंत बाद ही बच्चा का नाक जो बंद हो गया होता है वो खोल जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बच्चे का नाक जब बंद हो जाता है वो ठीक से सांस ले नहीं ले पाता है, नहीं सोता है, रोता रहता है। इस ड्रॉप को दे देने से वो पूरा क्लीन हो जाता है। अभी हम जान लेते हैं इसका डोज कैसे दिया जाता है। इसको दिया जाता है एक नाक में दो दो ड्रॉप, मतलब दोनों नाक में दो दो ड्रॉप दिया जाता है। दिन में आप दो से तीन बार दे सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching. आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब।